Sportswashwashing, इसका क्या मतलब? इसका मतलब यह है कि स्पोर्ट्स खेलों का इस्तेमाल करके अपने पॉलिटिकल पाप को धोना, और इस चीज में Saudi Arabia मास्टर है। दुनिया को पता भी नहीं चला और Saudi Arabia खेल कर गया। स्पोर्ट्स अमूमन हम आम आदमी ऐसा सोचते हैं कि ये एक ऐसा फिनोमिना है जिसमें पॉलिटिक्स इन्वॉल्व नहीं है, पॉलिटिशियंस की आप कह लो नेताबाजी इन्वॉल्व नहीं है। स्पोर्ट्स में पैशन है, मेहनत है, ओवरऑल लोग अपना दिल लगा के स्पोर्ट्स देखते हैं, ये टीम जीत जाए, किसी एक पर्टिकुलर प्लेयर को सपोर्ट करते हैं। इंडिया पाकिस्तान का क्रिकेट मैच होता है तो कहीं ना कहीं उसमें इंडिया वर्सेस पाकिस्तान वाला एलिमेंट जरूर आ जाता है, बट वो पॉलिटिक्स के रिस्पेक्ट में नहीं आता, वो लोगों के पैशंस, जो गेम की तरफ लोगों का जुड़ाव है, उस रिस्पेक्ट में आता है। लेकिन खेलों का इस्तेमाल करके कोई कंट्री अपने बैड ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड को दबा सकती है, अपनी इंटरनेशनल छवि को सुधार सकती है, ये बात यहां पे Saudi Arabia ने करके दिखाई है और एक अनएथिकल सेंस में करके दिखाई है। एक स्पोर्ट्स है गोल्फ। गोल्फ एक महंगा गेम माना जाता है, बहुत सारे लोग, मतलब मेरे आपके जैसे आम लोग जल्दी गोल्फ नहीं खेल पाएंगे, उसमें एक पर्टिकुलर आपको गोल्फ क्लब जाके ज्वाइन करना पड़ेगा, उसकी तगड़ी फीस होती है, प्रॉपर इक्विपमेंट गियर खरीदना पड़ता है, आपके पास ठीक ठाक टाइम होना चाहिए, शहरों के बाहर होता है स्पोर्ट्स क्लब, चूंकि बहुत बड़ी जगह चाहिए होती है उसके लिए। और अब तक गोल्फ के टूर्नामेंट कंडक्ट करने वाला जो सबसे बड़ा आप कह लो ऑर्गेनाइजर था वो था पीजीए टूर। अगर किसी को बड़े लेवल पे गोल्फ खेलना है तो पीजीए टूर के कंपटीशन में पार्टिसिपेट करना है। लेकिन अगर आप देखो तो कुछ साल पहले पीजीए टूर का यहां पे एक राइवल निकल के आता है एलआईवी, लिव गोल्फ। बेसिकली इस लिव गोल्फ ने गोल्फर्स को दबा के पैसा दिया, इतना पैसा दिया कि बहुत सारे लोगों ने पीजीए टूर के साथ अपने कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिए और वो लिव गोल्फ के साथ इन्वॉल्व हो गए। उसके बाद पीजीए टूर ने लिव गोल्फ के ऊपर बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच के केसेस ठोक दिए। लिव गोल्फ ने भी पलट के पीजीए टूर के ऊपर केस ठोक दिया कि तुम इस पर्टिकुलर गोल्फ के मार्केट को मोनोपोलाइज करना चाहते हो, और ये लड़ाई शुरू हो रही थी। खास बात दोस्तों ये है कि ये जो लिव गोल्फ नाम का इंस्टीट्यूट है जो कि बड़े स्केल पे गोल्फ के टूर्नामेंट्स को कंडक्ट करवा रहा है, इसको पीछे से चला रहा है Saudi Arabia, और Saudi Arabia का सोवरेन वेल्थ फंड जिसमें दबा के पैसा है। खास बात यहां पे यह है कि रिसेंटली ये अनाउंस हुआ है कि पीजीए टूर और लिव गोल्फ ये दोनों आपस में मर्ज हो जाएंगे। अब पीजीए टूर अपने आप में एक आइकॉनिक ऑर्गेनाइजेशन था अलग, लिव गोल्फ एकदम से आता है और कुछ सालों में पीजीए टूर को इस हद तक कंपटीशन दे देता है कि पीजीए टूर और लिव गोल्फ आपस में मिल रहे हैं, और मिलने के बाद इस कंबाइंड गोल्फ एंटिटी को कौन ओन करेगा? Saudi Arabia. मतलब गोल्फ का पूरा का पूरा गेम Saudi Arabia के हाथ में चला गया। और Saudi Arabia की सोवरेन वेल्थ फंड ने सिर्फ गोल्फ में ऐसा नहीं किया है। 2021 में सऊदी के सोवरेन वेल्थ फंड ने एक टीम खरीदी जिसका नाम है Newcastle United. English football में यह टीम काफी फेमस है। फिर क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो कि दुनिया के सबसे बड़े फुटबॉल प्लेयर है, I am sorry to Messi fans, तो एक सऊदी फुटबॉल क्लब है अल नसर, उसने क्रिस्टियानो रोनाल्डो को खरीदा 200 मिलियन यूरोज में। अगर एक यूरो को आप 90 रुपए का मानो तो 200 मिलियन यूरो हो गया लगभग 1800 करोड़ रुपए। तो फुटबॉल के गेम को Saudi Arabia की तरफ खींचने के लिए एक सऊदी फुटबॉल क्लब में इन्वॉल्व कर लिया क्रिस्टियानो रोनाल्डो को, ऑलमोस्ट 2000 करोड़ रुपए खर्च करके। फिर 2023 में फॉर्मूला वन को अमेरिकन ओनर से खरीदने की कोशिश की। सोचो फॉर्मूला वन जो कि कार रेसिंग की सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशनल बॉडी है, उसी को यहाँ खरीदना चाह रहा है Saudi Arabia. हालाँकि अमेरिका वालों ने इसको बिकने नहीं दिया। इनफैक्ट आईपीएल तक को हटाना चाहता था, आईपीएल से बड़ा एक T twenty cricket league Saudi Arabia के अंदर हजारों करोड़ डॉलर खर्च करके ओपन करने के प्लान में है Saudi Arabia. इसके लिए जो आईपीएल में खेलने वाली टी ट्वेंटी के टीम ओनर्स हैं उसको Saudi Arabia ने कॉन्टैक्ट भी किया। बॉक्सिंग के गेम को Saudi Arabia के अंदर लाने के लिए एंथोनी जोशुआ को पैसे बांटे। मतलब कुल मिला के दुनिया भर के स्पोर्ट्स को Saudi Arabia अपने यहाँ पे खींचने की कोशिश कर रहा है। क्यों? बहुत सिंपल लॉजिक है दोस्तों। Saudi Arabia को बहुत सारे स्टैंड्स पे क्वेश्चन किया जाता है, चाहे वुमेन राइट्स हो। वुमेन ने जब Saudi Arabia के अंदर कार चलाने का अधिकार मांगा, उनको उठा के जेल में डाल दिया गया। जमाल खशोगी के मर्डर के लिए Saudi Arabia के किंग को रिस्पॉन्सिबल ठहराया गया। Saudi Arabia के अंदर ह्यूमन राइट्स और डेमोक्रेटिक राइट्स ना के बराबर हैं। तो एक डिक्टेटर सरकार के साथ वेस्टर्न कंट्रीज इंगेज करें और ये डिक्टेटर सरकार के अंदर इन्वेस्टमेंट भी जबरदस्त तरीके से आए, टॉप ट्रेवल डेस्टिनेशंस की तरह अपने आप को पोर्ट्रे करना चाहता है Saudi Arabia. ऑयल डिपेंडेंसी से हटा के अपनी इकोनॉमी में टूरिज्म बेस्ड रेवेन्यूज को बढ़ाना चाहता है Saudi Arabia, और उसके लिए Saudi Arabia को अपनी इंटरनेशनल इमेज सुधारनी है और उस इंटरनेशनल इमेज को सुधारने के लिए यहां पे स्पोर्ट्स का जरिया चुना है Saudi Arabia ने। स्पोर्ट्स एक ऐसी चीज है, आप कम कमाते हो, ज्यादा कमाते हो, सोशल स्टेटस आपका नीचे है, ज्यादा है, किसी भी धर्म को आप बिलोंग करो, स्पोर्ट्स हर तबके को जोड़ता है। बेसिकली ये अपॉलिटिकल है, लेकिन यहां पे Saudi Arabia ने स्पोर्ट्स को भी पॉलिटिकल बना लिया। लोगों के इमोशंस के साथ खेल के Saudi Arabia अपनी खुद का पीआर बढ़ा रहा है। और ऐसा नहीं कि Saudi Arabia अकेले ऐसा कर रहा है। अब कतर में फुटबॉल वर्ल्ड कप हुआ, ओवरऑल कतर को ह्यूमन राइट्स के लिए क्वेश्चन किया गया, कतर के स्टेडियम्स को बनने में पाकिस्तानी लेबर्स की जान गई, उसको लेके काफी बवाल हुआ। तो कतर, चाइना, रशिया जैसी डिक्टेटर कंट्रीज पहले भी स्पोर्ट्स को अपने पीआर के लिए इस्तेमाल कर चुकी है। Saudi Arabia कुछ नया नहीं कर रहा है, लेकिन Saudi Arabia पैसे झोंक रहा है इस पर्टिकुलर प्रोसेस में और इस sportswashing के थ्रू आगे आने वाले समय में इस स्पीड से अगर Saudi Arabia पैसा झोंकता गया तो स्पोर्ट्स के वर्ल्ड में अपने आप को एक इंडिस्पेंसिबल पोजीशन में खड़ा कर देगा Saudi Arabia. तो अपने आप में इंडिया को भी ओवरऑल इससे बहुत कुछ सीखना चाहिए। I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया हो। वीडियो को लाइक और शेयर करके जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी ऐप Harshit Dwivedi Education download करके आप कोर्सेज चेकआउट कर सकते हैं। Have a great day.